नमस्ते बच्चो आज हम 7th क्लास की साइन्स की बुक का 3rd चाप्टर कम्प्लीट करेंगे इसकी एक वीडियो मैं बना चुकी हूँ आप पहले उसे जाकर देख ले उसके बाद इस वीडियो को देखें जिससे चाप्टर आपको अच्छे से समझ में आ जाए उस वीडियो में हमने पढ़ा है कि वूल हम कैसे अप्टेन करते हैं और इस वीडियो में हम सिल्क कैसे अप्टेन करते हैं हम वो पढ़ेंगे तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट हम यहाँ पर समझना जरूरी है कि occupational hazards क्या होते हैं वो hazards जो किसी की occupation की वज़े से आते हैं उनको occupational hazards क्याते हैं जैसे कि वूल इंडस्ट्री में काम करने वाले लोगों को अकसर ऐसा होता है कि वो anthrax bacteria की contact में आते हैं जो कि जब हम वूल बना रहे होते हैं उप्टेन कर रहे होते हैं इस process में बीच में कई सारी stages होते हैं जिसमें से एक होती है Sorter stage यहां पे हम fibers को sort करते हैं उस stage पे अकसर fibers पे ऐसे होते हैं कि anthrax bacteria होते हैं और उस bacteria के contact में वो लोग आ सकते हैं जो इन पे काम करते हैं और उस bacteria के contact से आने से उन्हें disease होती है जिसका नाम है sortus disease और यह disease क्योंकि उनकी occupation की वज़े से आ रही है इसलिए इसको हम कहेंगे occupational hazards सिर्फ यह नहीं बाकि वो सारे disease जो किसी की occupation की वज़े से आती है उसको हम कहेंगे occupational hazards तो चले हम यहां पे शुरू करते हैं silk warm के बारे में पढ़ते हैं silk कैसे obtain करते हैं वो पढ़ते हैं first term है यहां पे sericulture यानि कि यहां पे silk warm को हम develop कर रहे हैं उनसे silk obtain करने के लिए तो इसको ही कहा जाता है sericulture यानि silk warm को हम पाल रहे हैं तो चली आगे देखते हैं sericulture के बाद है next topic है life history of silk moth तो यहां पे हम एक diagram से समझते हैं बुक में नहीं दे रखा है firstly होता क्या कि silk warm जो होते हैं वो eggs ले करते हैं फिर उन eggs से next जो बनता है एक जब develop होते हैं तो उनसे निकलता है larva then larva के बाद जो next इनकी stage होते हैं उसको हम कहते हैं pupa then pupa के बाद वाली stage को हम कहते हैं moth और फिर यह जो moth है वो develop होता है cocoon के अंदर और फिर finally यह develop हो जाता है adult में यानि adult silk warm बन जाता है यानि silk warm पूरी तरह से grow कर जाता है तो यह इसकी stages है life cycle है पहले egg then larva larva से बना pupa pupa से बना moth and then adult तो आपको यह याद रखना है क्योंकि आगे process में यह काम आएगा कि यह process क्या है और इसमें कौन से stage है जहां पे जाके हमें silk obtain हो रहा है तो यहां पे देखे कुछ इनोने diagrams दिखा रखे हैं यह male silk warm है यह female silk warm है यह eggs दिखा रखे हैं और यह egg है malbury leaves पर generally इनहीं को consume करते हैं silk warm फिर यह silk warm दिखा रखा यह cocoon है और यह वो moth की stage है जो अभी हमने पड़ी moth है और moth है cocoon के अंदर तो यह cocoon क्या है आगे हम वो देखते हैं तो पहले हम यही पढ़ लेते हैं cocoon cocoon एक protective layer होती है जो develop होती है pupa stage पर pupa अपने चारो तरफ एक protective layer बनाता है जो बनी होती है protein की और इस जो protective layer है उसको ही हम खहते हैं cocoon और इसी cocoon से हम later stages में develop करते हैं silk और silk की कई types होती है जो उन्होंने आप बता रखे पर अगर हम कहें bestest quality तो वो होती है mulberry silk की क्योंकि ये जो silk होती है वो काफी soft होती है lustrous होती है shining होती है काफी strong होती है elastic होती है तो आपने देखा होगा अकसर अपने आसपास बहुत सी ladies को या आपकी मम्मीयों को जो silk की कपड़े पहनती है वो बहुत ही shiny और खुबसूरत लगते है तो अब लेकिन वो इतने खुबसूरत fabric जो है हमारे सामने वो बना कैसे है उसकी stages हम देखते है तो इन्होंने topic दे रखा है from cocoon to silk cocoon हमने देख लिया protective layer है जो की pupa की around बनी है उस cocoon से हमें silk कैसे मिलता है life stage हमने पूरी पढ़ ली है तो एग बना firstly एग बना eggs develop हुआ larva में larva आगें develop हुआ pupa में pupa develop हुआ moth में और moth अपने around क्या करता है protective layer बनाता है जिसको हम कहते हैं cocoon फिर इस cocoon के अंदर जो ये moth है वो developed होके adult बन जाता है तो इनका life cycle तो complete हो गया बट इनके around ये जो protective layer है इसका क्या होगा ये ही है cocoon और इसी protective layer से ही हम बनाते है silk चलिए देखते हैं क्या process है तो firstly हम silk warm का इनका first process है rearing rearing में क्या होता है कि जब silk warm eggs देते हैं मतलब leaves पर इनको उन farmers को बेच दिया जाता है जो कि silk warm का production करते हैं तो फिर ये farmers क्या करते हैं उनको अच्छे से protective environment में रखते हैं एक normal मतलब hygienic condition में रखते हैं जिससे कि वो egg destroy ना हो और उन्हें एक normal temperature और hygienic condition ये दो अगर ये बेकार condition में रहते हैं तो भी खराब हो जाएंगे और इनको एक normal temperature नहीं मिलेगा तो भी ये destroy हो जाएंगे और इनसे कुछ आगे नहीं बनेगा तो इसलिए ये farmers जो होते हैं वो काफी trained होते हैं कि कहां पे कैसी condition देनी है और कितना temperature रखना है देन होता है कि generally इनका जो production होता है एक खास season में होता है उस खास season में होने का reason ये होता है कि ये जिस tree पे रहते हैं वो है mulberry tree और इनकी leaves जो हैं जैसे हमें leaf दिखा रहे हैं इसी को ये consume करते हैं मतलब इनका nutrition है जो उनका food है ये यही mulberry trees हैं और ये पूरे साल नहीं होती है एक particular season में होती है तो जब जिस season में इस mulberry tree पे नई leaves निकलती है उसी समय हम silkworm का production देख सकते हैं ठीक है this is done when mulberry trees bear a fresh crop of leaves the larva called caterpillar or silkworm eat day and night तो मतलब ये ही इनका खाना है इसी को ये consume करते हैं और grow होते हैं यहां देखे दिखा रखा है eggs और यहां इन leaves पे silkworm को दिखा रखा है और ये है cocoon जिससे हम आगे silk का production करेंगे तो चलिए इस box को हम थोड़ा बाद में देखते हैं अभी यहां पे समझते हैं तो अब होता क्या कि हमने पहले दिखा कि जो eggs हैं उनको farmers को बेच दिया गया farmers ने एक hygienic condition और एक normal temperature maintain किया फिर यहां करते हैं bamboo tray बनाते हैं और उस पर इन silkworms जो यानि egg है उसको रख देते हैं और साथ ही साथ काफी सारी वहां पे mulberry leaves रख देते हैं और यह जो mulberry leaves इसलिए रखी जाते हैं क्योंकि इसको यह बहुत जादा consume करते हैं तो larvae mulberry leaves को consume करेगा बहुत जादा फिर after 25-30 days वो इसका consumption बन करतेगा और tray में एक side में मतलब एक attach जोनोंने कुछ structure बना रखी होती है जिसको हम कहेंगे मतलब chamber कह सकते हैं एक small part होता है जहां पे फिरिय लार्वा move कर जाते हैं और वहां उस chamber में जाकर ही क्या करते हैं cocoon का production स्टार्ट करते हैं मतलब अपने चारों तरफ एक layer बना देते हैं अगर मानलो यहां पे silkworm हैं तो इनके चारों तरफ यह खुद ही एक layer बनाएंगे और यह काफी अच्छी खासी थिक layer होती है और यह protein से बनी होती हमने पहले ही पढ़ लिया और इस layer को ही हम कहते हैं cocoon कुछ समय बाद यह डवलप हो जाते हैं और इनको इस protective layer की जरूत नहीं होती है तो उस समय इस protective layer यह इनके लिए बेकार हो जाती है तो उस protective layer को हम ले लेते हैं यानि cocoon को हम ले लेते हैं फिर करते क्या है उस cocoon को कुछ temperature में हम इसे ड्रग सकते हैं इसे temperature से exposed कर सकते हैं या गरम पानी में इसे डाल सकते हैं और फिर क्या होगा जो silk fiber जो है इनसे वो separate हो जाएगा ता process of taking out threads from cocoon for use as silk is called reeling the silk reeling of silk में क्या होता है कि हम जो silk fibers है उसको लेते हैं और उसको अलग-अलग process से हम उसे fibers obtain करते हैं जो silk fiber है उसे obtain करते हैं और finally in fibers से हम अलग-अलग fabrics बना सकते हैं ठीक है यहां पर एक topic हमारा छूटा हुआ था ये वाला discovery of silk तो ये माना जाता है कि आज से thousands of years ago चाइना में ही silk का production स्टार्ट हुआ था और वहीं से silk के जो fabrics हैं अलग-अलग European countries में और अलग-अलग parts में इनको भेजा जाता था बट दीरे धीरे फिर ये बाकी लोगों को भी यानि वर्ल्ड के और पार्ट में इनके बारे में knowledge गई और धीरे धीरे बाकी कंट्री ने भी इसका production स्टार्ट किया तो आज देखा जाए तो चाइना में silk का production बहुत जादा होता है यानि चाइना नंबर वन पे है लेकिन अगर हम यह देखें कि अशन ने लीडिंग कंट्री जो silk का production कर रहे हैं उनमें से चाइन उसमें इंडिया भी एक कंट्री है यानि इंडिया में भी इस अच्छे खासी अमांट में होता है और यह काफी बैनिफीशिल है और अच्छे खासे एमांट मतला अच्छे खासे रेट पे तो जो भी मतलब जो silk warm का production कर रहे हैं मतलब silk का production कर रहे हैं उनमें अच्छा खासा इससे benefit होता है तो यह पूरा process था कि हम कैसे silk को obtain करते हैं कोकून से और वो कोकून भी क्या चीज होती है और silk warm कैसे help करते हैं तो यहां पर हमारा second chapter complete होता है अब भी अगर इसमें कुछ इन questions को आप पूछ लीजे मैं वहां पर इसके answer कर दूँगी और यहां पर जो इनके exercise का question answer वो easy है हो जाएंगे नहीं होते हैं तो आप मुझे comment section में बता सकते हैं